दो गुटों का जगड़ा हुआ था दोनों गुटों के अपर बराबर कारवाई होना चाहिए था बे गुनाहों को पुलिस सलाखों के पिछे डाड़ रही थी दोकेट खिजर पटेल सहाब ने मजले से त्यादुल मिसलिमीन के तरफ से तमाम रिया होने वाले बच्चों का केस बिलकुल मुफ्त में बिला मुआइजा लड़ा है आतंगी संगठन के लोग जबरन जबरदस्ती घरों में घुसकर उनके गोश्त की फोटोगराफी कर रहे थे वीडियो कर रहे थे पुलिस के कारवाई से तो मैं बिलकुल भी मुतमाइन नहीं हूँ तो पुलिस ने दौलताबाद मैटर के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक तरफा कारवाई की है इनको इनके आगाओं के तरफ से छूट मिली वी है ये आखिर इनको कौन इख्तियार देता है इनको कहां से इतनी छूट मिलती है साबी जो दौलताबाद में जो मसला हुआ था तो मसला कहता है थोड़ा सा लेटर में बताई असलाम अलेकुम और रहुत अल्लाहि वरकातू मैं आप तमाम लोगों को ये बताना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि इदुल अजहा के माध्य के उपर कुछ शर पसंदों ने हमारे शहर की दौलताबाद शहर की अमनों अमान को फिज़ा को खराब करने की कोशिश की थी इस बात को लेकर दो गुटों में जगड़ा हुआ और वो जगड़ा इतना शदीद बढ़ गया कि उसने एक दंगी की शकल इफ्तियार कर लिया था जिसके अंदर भहुत सारे बे गुनाहों को पुलिस सलाखों के पिछे डाड़ रही थी और बड़े संगीन इल्जाम उनके ओपर लगाए जा रहे थे जैसे के 307 हो और 395 और ऐसी कल में उनके ओपर लगाई जा रही थी कि जो के नौन बेलेवल है तो ऐसी सूरते हाल के अंदर मजली से इत्तिहाद मुस्लिमीन के तरफ से मेरे को ये जिम्मेदारी मिली कि आप दौलताबाद मैटर के अंदर जाइए जो बच्चे बेगुना बेकुसूर जेलों के अंदर बंध है और जो बेगुना बेकुसूरों के उपर एफाईर दर्जी की जा रहे है ऐसे लोगों का आप छुडाने का काम कीची अभी पूरे मामले में जो भी अखराज जाता है तमाम बेगुनाहों को छुडवाईए और जहातक रहाया सवाल अखराजात का तो आइड़ोकेट खिजर पटेल सहाब ने मजलिस इत्यादलमस्लिमीन के तरफ से तमाम रिया होने वाले बच्चों का केस बिलकुल मुफ्त में बिला मुआइजा लड़ा है इन्होंने कोई फिज चार्ज नहीं की है किसी को भी एक रुपिया भी नहीं लगा है तो तमाम खर्श मैं समझता हूँ कि खर्श तो इसमें हुआ नहीं पहली बात खर्श इस वज़े से नहीं हुआ क्योंकि एड़ोकेट साब का ही मेंड रोल था की जमानत करवाना तो उन्होंने किसी तरह का कोई पैसा नहीं लिया है बाखी रहा है छोटा मुटा सवाल की वहाँ से टपा लेना दोलताबा जाना आना हरसुल जेल के अंदर पहुचाना ये सारी चीज़े छोटी मुटी बाते है तो इसके अंदर किस ने किया किस ने नहीं किया ये तना कुछ बताना जरूरी ही है तो ये तमाम क्रेडिट और ये तमाम जो मैनत हुई है और जो तमाम बच्चे रिया हुए है इनका तमाम की तमाम क्रेडिट मजलिस इत्यादिल मुस्लिमिन को जाता है तमाम कॉर्पोरेटर्स को जाता है लियासत के सदर इंतिया जनील साहब को जाता है पूरे प्रोसेस में आप कब से जुड़े और मतलब क्या क्या आपके वज़े से उन दोगों को है जी देखिए मेरे खायल से इदुल अजहा दो हजा अपने इदुल देखिए हमारे पास में जिस तरह से मालूमात आई है उसमें ये बताया गया था अब सच्चाई कितनी है ये मैं आपको नहीं बता सकता लेकिन जिस तरह से मालूमात मिली थी शहरवासियों के तरफ से कि पुर्वानी के रोज कोई आतंगी संगठन के लोग जबरन जबरदस्ती घरों में घुसकर उनके पुर्वानी के गोश्ति की फोटोग खाजी भी कर रहे थे तो इस बात को लेकर मुसल्मान घुसा हुए कि मुसल्मान की मा बेने जो है तो परदे का इहतेमाम करती है परदों के अंदर रहती है और इस तरह से बिना बताई किसी के घर में घुस जाना ये बड़ी शर्म की बात है मैं इस वक्त के उपर पुलिस परशासन से भी ये सवाल करता हूँ कि आखिर इनको कौन इख्तियार देता है इनको कहां से इतनी छूट मिलती है ये जो आतंगी संगाठन के लोग आप मुख्तियार बनकर कभी जानवर की गाड़ी पकड़ लेते है किसी के घर में घुस जाते है किसी को जबरन जे जे एस दोलताबाद पोलीस और अदालत की तरफ से जो भी कारवाई हुई तो उससे क्या मुतमईन है अब ये देखिए पोलीस के कारवाई से तो मैं बिलकुल भी मुतमईन नहीं हूँ हाँ कोट के फैसले से मैं बड़ा मुतमईन हुआ हूँ और बड़ा खुशी की भी बात है कि अदालत ने हमारे साथ में इंसाफ किया है पुलीस की अगर हम बात की जाए तो पुलीस ने दोलताबाद मैटर के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक तरफा करवाई की है सिर्फ और सिर्फ मुसल्मानों को गिरफतार करने का काम किया है आप अगर उस रिकॉर्ड को देखेंगे जिसके अंदर मुसल्मान के अलावा किसी एक को भी गिरफ़तार नहीं किया गया है मैं रोजे अवल से यही बात कह रहा हूँ कि भई वो लोग जगड़ा करने वाले हिंदू थे, मुसल्मान थे, सीख थे, इसाई थे, पार्सी थे, दलित थे, बौध थे, जैन थे, मारवाडी थे, ब्राह्मन थे ये इन बातों से मेरे को कोई लेना देना नहीं है मेरा मानना सिर्फ इतना है कि दो गुटों का जगड़ा हुआ था दोनों गुटों के अपर बराबर कारवाई होना चाहिए था और हमारे जो मुसल्मान बच्चे है जो बेकसूर बेगुना होने के बावजूद भी इनके अपर एफायर हुई है और उनको घरों से फरार रहना पड़ा और जो बच्चे फरार थे पुलिस ने उनको भी पगड़कर लाने का काम किया है और इसी एफायर के अंदर चार मुसल्मान के अलावा चार लोगों के नाम है जिनको अभी तक के गिरफतार नहीं किया गया है इतने लोग2 होए थे और कितनों को अभी तक रहायाय मिल चुकी जी देखिये उसके अंदर कुल मिलाकर पंदरा पंदरा लोग इसके-अदर एफेक्टेड थे पंदर या सत्रा लोग ऐसे कुछ थे जिसकें अदर अरेस्ट हुए पहले दिन हादो लोग अरेस्ट हुए बाद में जिन लोगों को वननीस तारीफ के दिन अदालत में पेश किया गया और पुलीस ने उनका साथ दिन का रिमान मांगा रिमान मांगने के बाद में मजलिस इतिहात मुस्लिमीन के तरफ से एडोकेट खिजर पटेल साहब ने अदालत में पहरवाई की और उनकी पहरवाई करने के बाद में उनको दो दिन के बतले सिर्फ एक दिन का पीसे आर मिला पुलिस ने साथ दिन का मांगा था तो ऐसे छे बच्चों को अरेस्ट करके लाया गया था अल कि खिजर पटेल साहब के जरिये से